Hi students, so we are meeting now for lecture number 6. अभी तक हम लोगों ने कॉस्टिंग के अंदर क्या-क्या कर लिया है, आप लोगों को मेरे ख्याल से सब कुछ तो याद होगा ही। हम लोगों ने स्टार्ट किया था कि कॉस्टिंग और फाइनेंशियल अकाउंट्स के अंदर फ़र्क क्या होता है। हम लोगों ने ये चीज़ भी देखा था कि तुम्हारा जो cost sheet है वो कैसे चलता है, उसके अंदर all the types of cost come. Types of cost के अंदर direct material, direct labour, direct expenses, factory overheads excluding the administration which is related to production, उसके बाद एडमिनिस्ट्रेशन रिलेटेड टू प्रोडक्शन, और उसके बाद तुम्हारा S and D and general administration. Cost sheet के अंदर ये सब कुछ अरेंज हो जाता है। उसके बाद तुम्हारे सारे के सारे स्टॉक्स आ जाते हैं। 3 types of stock, raw material, W I P and finish goods. Raw material stock is always valued at purchase cost. W I P stock अगर कॉस्टिंग के बारे में बात करूं तो direct material, direct labour, direct expenses and factory overheads excluding the administration related to production. और finished good stock is valued at cost in cost sheet, and cost means DM plus DL plus DE plus factory overheads which are related to production, and finally in this particular case your administration which is related to production. ठीक है, हम लोगों ने उसके बाद सारे के सारे क्वेश्चंस करने स्टार्ट किए जहां पे हम लोगों ने cost sheet किया। हम लोगों ने अपने जो भी अभी तक 3 क्वेश्चंस हुए उसके अंदर हम लोगों ने valuation of finish good stock किया। जो नेक्स्ट क्वेश्चन था वहां पे हम लोगों ने valuation of raw material stock भी किया। फिर उसके बाद हम लोगों ने आगे जाके कुछ और भी एक्स्ट्रा किया। कुछ और एक्स्ट्रा मतलब अगर सम के अंदर स्टॉक ऑफ फिनिश गुड्स नहीं है तो quantity produce will be equal to quantity sold. ऐसे क्वेश्चंस के अंदर अगर आप लोग पर यूनिट वाला कॉलम नहीं भी बनाओगे तो भी वो चलेगा, लेकिन सम ने बोला हुआ था कि बना देना, देयरफॉर हम लोगों ने बना दिया था। ठीक है, अभी तक हम लोगों ने ये सब कुछ किया है। Now we are trying to be proceeding further. ठीक है, चलिए, तो आज का अपना जो काम है that is question number 7। Obviously कोई पूछ सकता है सर क्वेश्चन नंबर 6 नहीं करवाया। क्वेश्चन नंबर 6 भी ब्राउन के अंदर था, so that is suppose to be done for homework. Okay, बस वहां पे एक एडजस्टमेंट था जो मेरे को लगता है कि तुम्हारे एक दो और क्वेश्चन खत्म हो जाएंगे, उसके बाद यू ऑल डू इट। तो क्वेश्चन नंबर 6 भी तुम लोग को ही वो करना है। Okay, but you all wait for today's lecture and then you all try to be doing it. ठीक है, और आज का भी तुम्हारा जो होमवर्क है वो काफी ज्यादा होने वाला है, सो एंश्योर दैट आप लोग रोज का रोज अपना काम करो। I want everybody to be watching all these lectures and all of those people who will be watching, I assure you, if you follow the pattern, whatever we are going to be doing, you will easily get 90 plus in this particular subject. Okay, so let's start question number 7. Question number 6 आप लोग का ही काम है, तो जब आप नोटबुक्स के अंदर सॉल्व कर रहे हो, मैंने यहां पर लिखा होगा लीव वन साइड, तो आप लोग वन साइड जो है क्वेश्चन नंबर 6 के लिए छोड़ दीजिएगा। आज के लेक्चर के बाद वो वाला जो चीज है वो ट्राई करना, वहां पे एक एडजस्टमेंट है जस्ट शायद आज के लेक्चर के बाद that will become quite easy for you all. Okay, so let's start question number 7 please.
पढ़ते हैं। Electronics limited furnishes the following information for 10,000 CTV tube. CTV मतलब colour TV tubes manufactured during the year 2021। ठीक है, materials 90,000, factory wages 60,000, consumable stores 12,000, आ, बराबर से अभी factory indirect wages 15,000, lighting of factory 3,500। उसके बाद ये अलग से एक चीज है, defective work cost of rectification 3,000। मैं हर एक का मतलब एक मिनट के बाद एक्सप्लेन कर रहा हूं। Office and selling expenses three thousand, sorry 39,000, plant repairs and maintenance and depreciation 11,500। The net selling price was rupees 31.60 and all the units were sold. ठीक है, चलिए आ, एक और बार सम पढ़ते हैं। अगर अपने को Cost Sheet बनाना है बाद में, जो अभी तक अपने को वो नहीं मालूम, तो अपने को शायद क्लासिफिकेशन की जरूरत तो पड़ेगी, हर एक चीज किधर आता है। तो एक बार मैं फिर से पढ़ रहा हूं, we are going to be thinking हर एक एक्सपेंस किधर आएगा, हम लोग साथ साथ में लिखते रहेंगे। ठीक है, तो मटीरियल्स, मटीरियल्स मतलब डायरेक्ट मटीरियल ही होएगा बेटा। ओके, 90,000। फैक्ट्री वेजेस, बेटा फैक्ट्री वेजेस, वेजेस दो टाइप्स का होता है, one is direct wages, one is indirect wages. Direct wages मतलब wages paid to those people who produce your product. Indirect wages मतलब wages paid to those people who do not produce, जो बंदा वो झाड़ू मारता है, प्लांट एंड मशीनरी का मेंटेनेंस करता है, एसेट्रा एसेट्रा। ओके, अभी फैक्ट्री वेजेस, बेटा सुन, डायरेक्ट वेजेस भी फैक्ट्री में ही लगता है, इनडायरेक्ट वेजेस भी फैक्ट्री में ही लगता है, कुछ नहीं बोला, डायरेक्ट वेजेस ही होएगा यार। So therefore this is your direct labour. आगे कंज्यूमेबल स्टोर्स, अभी कंज्यूमेबल स्टोर्स क्या होता है, आप लोग को मशीन चालू करनी है, ठीक है, मशीन चालू तभी होएगी जब आप उसके ना पेट्रोल डालोगे। पेट्रोल इज कंज्यूमेबल स्टोर, शायद पेट्रोल भी मटेरियल है लेकिन वो प्रोडक्ट के अंदर नहीं जाता, it is use to run the machine, that is nothing but consumable stores. Okay, ऐसी चीजें ऑब्वियसली किधर आने वाली हैं, ये वाला खर्चा फैक्ट्री के अंदर ही होता है, सो देयरफॉर फैक्ट्री ओवरहेड्स। ठीक है, आगे चलते हैं। Factory indirect wages, indirect wages मतलब wages paid to those people who are not producing your product. So therefore यहां पे जो बंदा वो झाड़ू मारता है, प्लांट एंड मशीनरी का जो मेंटेनेंस करता है, वो सब कुछ, तो ये वाला चीज भी तुम्हारा फैक्ट्री ओवरहेड्स के अंदर ही आ जाएगा। ठीक है, आगे फैक्ट्री के अंदर ही लग रहा है। लाइटिंग ऑफ फैक्ट्री, फैक्ट्री के अंदर जो लाइट्स वगैरह वो लगेंगी ताकि वर्कर लोगों को प्रोडक्ट दिखाई दे, बेटा वो वाला भी खर्चा फैक्ट्री का ही है ना। सो देयरफॉर दिस खर्चा will be nothing but factory overheads. ठीक है, अभी आगे इंपॉर्टेंट है, defective work cost of rectification 3000। Defective work cost of rectification 3000। Defective work, हम लोगों ने सपोज ये वाले पेन्स बनाते हैं, ठीक है, पेन्स बनाया, कुछ पेन्स ना बराबर नहीं बने, उसके अंदर स्क्रैचेस वगैरह था, तो हम लोगों ने फिर ना उसको ठीक करने के लिए कुछ ना कुछ और खर्चा किया। जरा सोचो ये वाला जो खर्चा है किधर होने वाला है, फैक्ट्री के अंदर। सो देयरफॉर ये वाला भी जो चीज है किधर हो जाएगा बेटा, फैक्ट्री ओवरहेड्स, ठीक है। Office and selling expenses, I think this is nothing but your general admin, और उसके बाद एस एंड डी ओवरहेड्स, ठीक है। आगे plant repairs and maintenance and depreciation, plant repairs and maintenance and depreciation, एक मिनट, प्लांट का रिपेयर्स, प्लांट मतलब मशीनरी होता है, एंड मेंटेनेंस एंड डिप्रिसिएशन, ये सारे के सारे खर्चे किधर के हैं बेटा, फैक्ट्री ओवरहेड्स के हैं, तो फैक्ट्री के अंदर ही होते हैं, सो देयरफॉर फैक्ट्री ओवरहेड्स, ठीक है। The net selling price was 31.60 and all the units were sold, तो सब कुछ बिक गया। तो उन लोगों ने बोला था 10,000 कलर टीवी ट्यूब्स बनाया, अभी अभी उन लोगों ने बोला सारा का सारा 10,000 कलर टीवी ट्यूब्स अपना बिक भी गया। So quantity produce is equal to quantity sold. मेरे को जरा बोलो, if quantity produce is equal to quantity sold, और यहां पर किधर भी नहीं दिया हुआ कि opening stock was zero, sorry कि ओपनिंग स्टॉक था क्वेश्चन के अंदर, ओपनिंग स्टॉक मतलब opening stock of finish goods. तो जरा सोचो opening stock of finish goods था नहीं, जितना प्रोड्यूस किया उतना बेच दिया, तो कॉमन सेंस है क्या जीरो हो जाएगा, closing stock of finish goods, वो ऑब्वियस चीज है, ठीक है। आगे, as from Jan first 2022 selling price was reduced to 31 per unit, ठीक है। It is estimated that production could be increased by sorry in 2022 by 50% due to spare capacity. वो लोग क्या बोलता है कि ना हम लोग जैन फर्स्ट 2020 के लिए, सॉरी 2022 के लिए अपना सेलिंग प्राइस कम करके 31 करने वाले हैं, ठीक है। इससे पहले एक इंपॉर्टेंट चीज जरा सुनना, ये वाला डेटा क्या था, this was the data for 2021, this was actual data for 2021। 2021 के अंदर सच्ची के अंदर क्या क्या खर्चे हुए, मटेरियल, लेबर, ब्ला ब्ला ब्ला, ठीक है। अभी वो लोग ना तुम लोग को 2022 का डेटा दे रहे हैं, अगले साल का डेटा दे रहे हैं। वो लोग क्या बोलते हैं, अगले साल हम लोग प्राइस 31 कर देगा, ठीक है। It is estimated that production could be increased in 2022 by 50% due to spare capacity. तो वो लोग क्या बोलते हैं कि ना प्रोडक्शन हम लोग नेक्स्ट ईयर 50% से बढ़ा देंगे। तुम्हारा इस साल कितना प्रोडक्शन हुआ था, 10,000, नेक्स्ट ईयर 50% से बढ़ जाएगा तो कितना हो जाएगा, 15,000। Rates for material and direct wages will be increasing by 10%। वो लोग क्या बोलते हैं कि मटेरियल का रेट और डायरेक्ट वेजेस का रेट कितने परसेंट से बढ़ जाएगा, 10%, ठीक है। रिक्वायर्ड, रिक्वायर्ड मेरे को तुमको केस वो ये वाला जो शॉर्ट्स है वो नहीं दिखाने का है, ठीक है। तो पढ़ो जरा, prepare cost sheet for 2021 showing various elements of cost per unit. तुम लोगों ने बोल दिया कि पर यूनिट बनाओ, ठीक है, तो पर यूनिट बना देंगे।
Prepare estimated cost and profit for 2022। Estimated, estimate याद रखना 2021 वाला जो साल है ना बीत गया, 2022 जो है स्टार्ट होने वाला है। जो चीज होने वाला है उसके लिए आप लोग एक्चुअल चीज तो नहीं कर सकते, ओके, ऑब्वियसली आप लोग को एस्टिमेट ही करना पड़ेगा। अगर आज मैं तुम लोग को पूछूं तुमको इंटर के ना कितना मार्क्स मिलेगा, तो तुम लोग एस्टिमेटेड ही बताओगे ना मेरे को, एक्चुअल तो नहीं बता सकते। Assuming 15,000 units will be produced and sold during the year. तो मेरे ख्याल से तुम लोग को एक चीज मालूम है कि 15,000 कैसे आया, पिछले साल 10,000 था, 50% से बढ़ गया। एंड इस चीज को डबल अंडरलाइन करना, factory overheads will be recovered as percentage of direct wages and office and selling expenses as a percentage of works cost, and office and selling expenses will be recovered as a percentage of works cost. बस पूरा का पूरा जो सम है ना वो इसी चीज के बारे में है और एक और चीज के बारे में that we will try to be seeing. तो अपने को दो काम करने का है, ए एंड बी। अच्छा एक और चीज, अगर एग्जाम के ना ऐसे क्वेश्चन के अंदर आप लोग के पास टाइम कम है ना टू सॉल्व, फिर आप cost sheet जो है कॉलमनर बना देना 2021 का, उसी के बाजू में 2022 का, तो आपको जो पर्टिकुलर्स वाला कॉलम है ना एक ही बार बनाने की जरूरत पड़ेगी। लेकिन अगर यू वांट कंप्लीट मार्क्स, ये दो अलग-अलग पार्ट्स है ना बेटा, तो फिर तू दो अलग-अलग स्टेटमेंट्स बनाना, इट इज ऑलवेज बेटर। टाइम नहीं है कंसोलिडेट कर सकते हो, वो लोग आपको एक या दो मार्क्स शायद वो काट लें, ठीक है। अगर वैसे करने का होएगा पर्टिकुलर्स 2021, उसी के बाजू में 2022, वरना मैं अलग-अलग ही कर रहा हूं, it is always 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 better, ठीक है। चलिए, तो सबसे पहले जो आप लोगों को काम करना है that is nothing but cost sheet for the year 2021 showing various elements of cost. Various elements of cost मतलब डायरेक्ट मटेरियल, डायरेक्ट लेबर, जो भी ब्रेकअप ऑफ कॉस्ट है वो आप सारा का सारा बताओ, ठीक है। So that is whatever we are trying to be doing right now, ठीक है। तो चलिए हम लोग स्टार्ट कर लेते हैं। तो यहां पर अपनी नोटबुक्स में आइए, please leave the sides for question number 4, 5 and 6। 4 and 5 you must have solve till now, and question number 6 के लिए एक साइड यू ऑल लीव, क्योंकि वो आपका होमवर्क होने वाला है, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट कर लेते हैं। दिस इज क्वेश्चन नंबर 7। तो पार्ट ए यहां पे लिखिएगा actual cost sheet for the year ended 2021। मेरे को ना मार्च या दिसंबर ईयर एंडिंग ऐसा कुछ नहीं दिया हो, तो I am writing that only, ठीक है। तो यहां पे quantity produced is equal to quantity sold. Quantity produced और सोल्ड बाय डिफॉल्ट फिनिश गुड्स का ही होता है, ठीक है। तो वो वाला चीज नहीं भी लिखोगे तो भी चल जाएगा। अच्छा, 2021 के ना कितना कलर टीवी ट्यूब्स प्रोड्यूस किया था बेटा? 10,000। सो 10,000, I'm writing CTV. You can be writing the word units also, that's okay, ठीक है।
तो एक यहाँ पे टोटल का कॉलम और एक यहाँ पे पर यूनिट का column, as always that I have made. ये वाले कॉलम को अगर टाइटल देने का होगा तो पर्टिकुलर्स। स्टार्ट कर ले। अच्छा, इस क्वेश्चन के ना जरा देखना, ना ही रॉ मटेरियल स्टॉक है, ना ही डब्ल्यू आई पी स्टॉक है और फिनिश गुड स्टॉक भी नहीं है। हम लोग जब 2021 का डेटा कर रहे हैं ना बेटा, सिर्फ यही वाला डेटा यहां तक देखना, क्योंकि इसके बाद वाला जो डेटा है वो कहां का स्टार्ट हो रहा है, 2022 का, ठीक है। तो वो वाला डेटा आप लोग मत देखो, 2021 का ही डेटा देखो, ठीक है। स्टार्ट करें तो यहां पर सबसे पहले डायरेक्ट मटेरियल, उसके बाद डायरेक्ट लेबर, डायरेक्ट एक्सपेंसेस अगर होगा तो सम अपने को बता देगा। ये चीज मैंने तुम लोगों को थियरी के अंदर भी बोला था। यहाँ पे कोई डायरेक्ट एक्सपेंसेस, कोई रॉयल्टी वगैरह वैसा कुछ था नहीं, तो ये चीज को मैं प्राइम कॉस्ट बोल देता हूं। उसके बाद ऐड फैक्ट्री ओवरहेड्स। अच्छा, फैक्ट्री ओवरहेड्स का ना अपने को बहुत चीजें दिया हुआ था, उससे पहले दो चीजों का मैं यहाँ पे जो आंसर्स है वो लिख रहा हूं, ठीक है। अच्छा, कोई बोलते हैं सर लाइंस नहीं बनाया आज। लाइंस बनाने के लिए मेरे को कोई टेंशन नहीं है, okay. You can always be making exams के अंदर अगर टाइम नहीं है नीटली काम कर देना, लाइंस नहीं भी बनाओगे तो भी चलेगा। That's applicable to your accounts paper also, जहां पे लाइंस की बहुत जरूरत पड़ती है, कॉस्टिंग जहां पे आगे जाके बहुत जरूरत पड़ेगी, एंड फाइनेंशियल मैनेजमेंट, ओके। ये सब जगह पे लाइंस नहीं बनाओगे तो चलता है, टाइम है तो प्लीज बनाओ, लेकिन नहीं है वो लोग एक मार्क भी नहीं काटेगा if your work is neat, okay. In any case मैं यहाँ पे अपने पास तो बहुत टाइम है, I am still trying to be making it, but as such it is not required. वो तुम्हारी मर्जी वो होती है, अगर नीटली लिख सकते हो योर जॉब इज डन। उनको समझ में आना चाहिए जो आप लोगों ने लिखा हुआ है बस, ठीक। चलिए, डायरेक्ट मटेरियल्स 90 और उसके बाद डायरेक्ट लेबर 60, 90,000, 60,000 डिवाइडेड बाय 10,000 ना बेटा, तो ये आ जाएगा 9, ये आ जाएगा 6, ये आ जाएगा 1,50,000, ये आ जाएगा 15 रुपीज, ठीक है। चलिए आगे, अभी फैक्ट्री ओवरहेड्स के अंदर बहुत सारी चीजें थी, एक एक करके लिस्ट करते रहते हैं, ठीक है। तो फैक्ट्री ओवरहेड्स के अंदर सबसे पहले क्या था, कंज्यूमेबल स्टोर्स।
कितने रुपीस का बेटा? 12,000। फैक्ट्री इनडायरेक्ट वेजेस मतलब इनडायरेक्ट वेजेस यार, अभी फैक्ट्री वर्ड तो नहीं लिख रहा हूं बार बार, ये फैक्ट्री ओवरहेड्स ही है। वो कितने का है? 15,000, ठीक है। आगे उसके बाद लाइटिंग ऑफ फैक्ट्री, तो यहां पे लिख, लिख लीजिएगा lighting of factory, lighting of factory 3500। Defective work, cost of rectification, I am writing cost of rectification. Uh, ये कितने का था बेटा? 3000। अच्छा, और कुछ था क्या बेटा? एक मिनट, डीएम कर लिया, डीएल कर लिया, ये कर लिया, ये कर लिया, यहां पर दो चीजें थी, दोनों कर ली। उसके बाद ऑफिस एंड सेलिंग एक्सपेंसेस, वो तो मेरे ख्याल से वो नीचे आने वाला है। Plant repairs and maintenance and depreciation, plant repairs and maintenance and depreciation 11,500, तो वो भी फैक्ट्री ओवरहेड्स के अंदर ही आता है। Plant repairs maintenance and depreciation 11,500, ठीक है। और यहाँ पे कुछ नहीं है, अपना कैलसी लीजिए और टोटल मारिए जरा। तो 12,000 प्लस 15,000, 27,000 प्लस 3,500 प्लस 3,000 प्लस 11,500, 45,000 आ जाता है। 45,000 डिवाइडेड बाई 10,000, तो ये आंसर कितना आ जाएगा? 4.50, ठीक है। अच्छा, प्राइम कॉस्ट के अंदर फैक्ट्री ओवरहेड्स ऐड आता है, तो ऐड होता है तो ग्रॉस फैक्ट्री कॉस्ट आ जाता है, फिर डब्ल्यू आई पी स्टॉक एडजस्ट होता है, फिर अपने को क्या मिल जाता है? नेट फैक्ट्री कॉस्ट। अभी ग्रॉस और नेट लिखने की कोई जरूरत नहीं क्योंकि सम के अंदर डब्ल्यू आई पी स्टॉक वगैरह तो है ही नहीं। एक और छोटा सा चीज ध्यान से सुनना, these things should always be divided by quantity produced of finished goods plus WIP। अभी WIP तो है ही नहीं क्वेश्चन के अंदर, तो इसीलिए मैंने उसको directly quantity produced of finished goods से डिवाइड कर दिया। That is whatever I have done, ठीक है। I think it is almost same like your previous question, तो पिछले क्वेश्चन के अंदर भी कुछ ऐसा ही किया था, ठीक है। चलिए ये वाला काम तुम्हारा हो गया। तो इस टोटल को ना जरा थोड़ा सा लेफ्ट हैंड साइड से स्टार्ट करना, तुमको 2 मिनट में समझ में आएगा क्यों। आप लोग इस चीज को फैक्ट्री कॉस्ट बोल देना। अच्छा, फैक्ट्री कॉस्ट के बाद वो वाला administration related to production add होता है, ऐसा तो इस क्वेश्चन के अंदर कुछ है ही नहीं, नहीं है तो फिर छोड़ दो। अच्छा, वो नहीं है तो मतलब ये तुम्हारा कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन भी हो जाएगा। उसके बाद फिनिश गुड स्टॉक आता है, वो भी नहीं है इस क्वेश्चन के अंदर, तो ये वाला चीज क्या बन जाएगा? कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड, ठीक है। तो सारी चीजें यही वाली चीजें, तो one lakh fifty plus forty five thousand, one lakh ninety five, तो दिस विल बिकम 19.50, ठीक है। चलो आगे फैक्ट्री ओवरहेड्स तुम्हारा जो काम है वो हो गया, ठीक है। उसके बाद, उसके बाद, उसके बाद, उसके बाद, अ, यहां पर आ जाएगा फैक्ट्री कॉस्ट के बाद क्या आता है बेटा, add administration which is general, ठीक है, वो अभी ठीक है चलो, एंड एस एन डी ओवरहेड्स, क्योंकि यहाँ पे अलग अलग नहीं दिया हुआ इसलिए मैं भी उसको इकट्ठा ही लिख रहा हूं। वो इस क्वेश्चन के अंदर जरा देखना कितने रुपीस का था, 39,000 डिवाइड बाय क्वांटिटी सोल्ड जो 10,000 ही है, तो ये वाला चीज कितना आ जाएगा बेटा, 3.90, ठीक है। अच्छा, तो one lakh ninety five plus thirty nine thousand, two lakh thirty four thousand, twenty three point four zero, ये आ जाएगा कॉस्ट ऑफ सेल्स। आप लोग सी ओ एस भी लिखोगे एग्जाम्स के अंदर तो भी चल जाएगा, ठीक है। उसके बाद एड प्रॉफिट, तो उसके बाद यहां पर क्या आ जाता है, सेल्स। अच्छा, सेल्स जो आप लोग का है, सेल्स जो आप लोग का है, the net selling price was 31.60 and all the units were sold. So 31.60 is supposed to be the selling price and everything was sold. So 31.6 हर यूनिट के लिए अपने को मिला, इनटू कितना यूनिट्स बेटा, 10,000, so therefore three lakh sixteen thousand, three lakh sixteen thousand minus two lakh thirty four, तो ये आ जाएगा 82,000, ये आ जाएगा, अ, 8.20, ठीक है। तुमको तुम्हारे ये वाले मार्क्स तो मिल गए, ठीक है, जो भी मेरे ख्याल से अपने को cost sheet के अंदर करना था, that particular work is all together done, ठीक है। अभी उसके बाद हम लोग आगे चल पड़ते हैं, पार्ट बी पे आइए। Prepare estimated cost and profit for 2022, assuming that 15,000 units will be produced and sold during the year. Perfect. And अच्छा, ये जो आगे वाला लाइन है ना, ये मैं थोड़ी देर के बाद पढ़ता हूं, एक बार वो पढ़ लिया है लेकिन मेरे को पूरा का पूरा नहीं पढ़ना है फॉर सम रीजन। देखो अभी अपने को क्या करना है, this was actual cost sheet of this particular year. अभी अपने को चाहिए estimated cost sheet for next year. Next year के अंदर कितने यूनिट्स बनने वाले हैं, 15,000, ठीक है। पहले एक रूलिंग तैयार कर लेते हैं और उसके बाद आगे काम, और उसके बाद फिर आगे बात करते हैं, ठीक है। तो आइए जरा please you all write down part B. Her part को ना एग्जाम के अंदर I want you all to do the labelling कि ये पार्ट ए है, ये पार्ट बी। एग्जामिनर्स को इन रियलिटी बहुत ज्यादा गुस्सा आता है if you don't show part A अलग से, पार्ट बी अलग से, ओके, वो तुम्हारे लिए सर्च नहीं करने वाला, तुमको उसको अच्छे तरीके से देना पड़ेगा, ठीक है।
अच्छा, एक और चीज, title of your statement should preferably always be taken from the question only. जो क्वेश्चन ने बोला है वही चीज वो क्या करो। Estimated cost and profit for 2022, वही स्टेटमेंट का नाम दे दो, इट इज ऑलवेज बेटर। कई लोग आधा टाइम यही सोचता रहता है स्टेटमेंट को क्या नाम दूं, ओके वही दे दो ना जो सामने पूछा हुआ है, तो ultimately it is far better, तो एग्जामिनर को भी पता चल ही जाएगा आप लोग क्या कर रहे हो। यहां पे जरा लिखिए estimated cost and profit for 2022। Cost and profit मतलब cost sheet ही बनाओगे ना, वहां पे कॉस्ट और प्रॉफिट तो दिख जाते हैं ना बेटा, ठीक है। तो that is what we are going to be doing. उसके बाद quantity produced is equal to quantity sold is equal to 15,000 CTE, ठीक है। आगे ध्यान से सुनना, यहां पे आ जाएगा तुम्हारा टोटल, यहां पे आ जाएगा तुम्हारा पर यूनिट, ठीक है। अभी क्या करो, लाइंस 2 मिनट के बाद बनाना, तुमको समझ में आ जाएगा क्यों। पहले ना we are writing all the things that will be coming. देखो तो सबसे पहले डायरेक्ट मटेरियल, उसके बाद तुम्हारा डायरेक्ट लेबर, उसके बाद आ जाएगा प्राइम कॉस्ट, उसके बाद एड फैक्ट्री ओवरहेड्स। अच्छा, अभी बहुत ज्यादा कुछ नहीं बोल रहा हूं एक्सेप्ट इस लास्ट पैराग्राफ के अंदर ना उन लोगों ने मेरे को फैक्ट्री ओवरहेड्स अलग-अलग एक्सपेंसेस के बारे में मेरे को कुछ नहीं बोला। उन लोगों ने ये नहीं बोला कंज्यूमेबल स्टोर्स के बारे में क्या होगा, फैक्ट्री इनडायरेक्ट वेजेस के बारे में, ऐसा कुछ नहीं बोला यार उन्होंने। ओके, कुछ भी नहीं बोला, कुछ भी नहीं बोला। फिर उसके बाद तो हम लोग इकट्ठा ही काम करेगा, एक लाइन के अंदर अपना फैक्ट्री ओवरहेड्स का अमाउंट इकट्ठा ही कंप्यूट हो जाएगा, ठीक है। तो मैं यहां पे अभी कुछ भी बाइफर्केशन नहीं दिखाने वाला क्योंकि एस्टिमेटेड के अंदर अपने पास वो वाला डेटा नहीं है। So therefore this will give you factory cost. यही वाला फैक्ट्री कॉस्ट वैसे तुम्हारा सीओपी भी है, यही वाला फैक्ट्री कॉस्ट तुम्हारा सीओजीएस भी है। ओके, तुम लोग थोड़ा सा अभी तक अगर नहीं लिखा तो लेफ्ट हैंड साइड से स्टार्ट कर देना, ठीक है। चलिए ये हो गया, ठीक है। Factory cost slash cost of production slash COGS, उसके बाद एड एडमिनिस्ट्रेशन स्लैश SND, ठीक है। ये तुम्हारा यहां पर क्या आ जाएगा बेटा, कॉस्ट ऑफ सेल्स। उसके बाद यहां पर क्या आ जाएगा, एड प्रॉफिट, और उसके बाद गेट सेल्स।
ठीक है, अभी लाइंस बना देना क्योंकि तुमको एग्जैक्टली वो मालूम ही होगा कि तुमको लाइंस कितना बनाना है। ठीक है, बनाने का है तो लाइंस इस वक्त बना देना। अच्छा सुनो, तो ये हो गया तुम्हारा चिंटू सा cost sheet, ओके, जो आप लोगों को कंप्लीट करना है। मैं एग्जामिनर हूंगा तो I will have more marks for part B as compare to part A, क्योंकि पार्ट ए के अंदर अक्कल नहीं चाहिए, पार्ट ए के लिए फॉर्मेट रट्टा होना चाहिए, ओके, वो तो तुम लोग को याद है। पार्ट बी के अंदर अभी तुम लोग को सोचना पड़ेगा। देखो मैं क्या करने वाला हूं, ये पार्ट बी वाला cost sheet कंप्लीट करने के लिए तुम लोग क्या करो, सुनो मेरी बात सुनो। आ, पार्ट बी वाला जो cost sheet है वो कंप्लीट करने के लिए तुम लोग को ये सब चीजें, ये सब चीजें, ये जो सब चीजें हैं, ये तीन लाइन ध्यान से पढ़ना और ये वाला जो पार्ट बी है वो ध्यान से पढ़ना, और फिर उसके बाद हम लोग स्टार्ट हो जाएंगे। तो मैं ये वाली लाइंस तुम्हारे साथ एक बार फिर से पढ़ रहा हूं। As from 1st of Jan 2022, selling price will be reduced to 31 per unit. वो लोग क्या बोलते हैं, इस साल हम लोग प्राइस अपना 31 कर देंगे। तो मैं एक काम तो अभी अभी कर लेता हूं। पहले सेलिंग प्राइस 31.6 था जो ऊपर लिखा हुआ है, अभी सेलिंग प्राइस कितने का हो जाएगा, 31। कोई बोलता है सर अगर ये वाला लाइन नहीं दिया रहता तो बेटा फिर ऑब्वियसली हम लोग अज्यूम करते कि सेलिंग प्राइस वही रहेगा, ओके 31.6। यहाँ पे दे दिया 31 हो जाएगा तो वेरी गुड, वरना सेम ही अज्यूम करते। लेकिन याद रखना 31 नाउ इनटू कितना यूनिट्स बेटा, 15,000 यूनिट्स। सो देयरफॉर ये वाला जो चीज है this will be 4,65,000, this will be 4,65,000। ठीक है, चलो तुम्हारा जो ये वाला काम है ये हो गया। ठीक है, तो मैंने एक लाइन पढ़ा, इंप्लीमेंट कर दिया। अभी आगे, it is estimated that production could be increased in 2022 by 50% due to spare capacity. इसकी वजह से तो इस साल कितना यूनिट्स बनने वाला है, 15,000। पिछले साल 10,000 था, अभी 5,000 से बढ़ जाएगा, सो देयरफॉर 15,000। ठीक है, आगे आ, तो फर्स्ट लाइन इंप्लीमेंट कर दिया, सेकंड अभी ध्यान से अभी जरा सुनो। Rates for material, rates for material and labour will be increasing by 10%। वो लोग क्या बोलते हैं, मटेरियल का रेट और लेबर का रेट कितने परसेंट से बढ़ जाएगा, 10% से बढ़ जाएगा। चलो ठीक है, अभी मेरे को तुम लोग को एक क्वेश्चन पूछने का है, and you know this, just you have to be applying your mind properly. ठीक है, आप लोग को ये वाला चीज आता है, दिमाग यूज करना बराबर से। सुनो, अभी उन लोगों ने बोला है rates for material and labour will be increasing by 10%। ठीक है, ध्यान से सुनो, बराबर से सुनना। आ, उन लोगों ने बोला है rates for material and labour will be increasing by 50%। अब जो मैं तुमको क्वेश्चन पूछ रहा हूं बराबर से सुनना। अगर सपोज ये वाला लाइन क्वेश्चन के अंदर नहीं दिया रहता, ठीक है, दो मिनट के लिए सोच लो ये वाला लाइन नहीं है, तो तुम लोग फिर क्या करते? सर मतलब material and labour cost will be remaining same only. लेकिन मेरे को डाउट अभी आ रहा है, अगर ये वाला लाइन नहीं दिया होता तो material and labour cost will remain same. Now tell me what will remain same. Will you copy 90,000 over here और will you copy 9 rupees over here? तो बोलते हैं sir we will copy both only. No, क्योंकि क्वांटिटी हैज चेंज्ड। अगर आप इधर 90,000 कॉपी करते हो तो 90,000 अपॉन 15,000 इधर कितना आ जाएगा? 6 रुपीज, ठीक है। अगर आप लोग इधर 9 रुपीज कॉपी करते हो, अगर आप लोग इधर 9 रुपीज कॉपी करते हो तो 9 इंटू 15,000 यहां पे कितना आ जाएगा? 1,35,000, ठीक है। तो मैं तुम लोगों को क्या पूछ रहा हूं, अगर ये वाला लाइन नहीं दिया रहता, rates for material and labour will be increasing by 10%, अगर ये वाला लाइन तुम लोगों को नहीं दिया रहता तो, अगर ये वाला लाइन तुम लोगों को नहीं दिया रहता तो मेरे को जरा बोलो तुम लोग क्या कॉपी करते? तुम लोग 90,000 कॉपी करते कि 9 कॉपी करते? You can write down in the comments also. मेरे को बोलो 90,000 कॉपी करते कि 9 कॉपी करते? अक्कल यूज करो सब लोग, 90,000 कि 9? बोलो लास्ट टाइम, 90,000 के 9? ऑब्वियसली 9। वो सर 9 क्यों? क्योंकि ये तुम्हारा डायरेक्ट मटेरियल कॉस्ट है। This is your direct material cost, ये डायरेक्ट कॉस्ट है। डायरेक्ट कॉस्ट का मतलब क्या होता है? This cost is incurred for each and every unit. अगर तुम लोगों को नहीं समझा, एनी एग्जाम्पल, ठीक है, एनी एग्जाम्पल, बेकार से बेकार एग्जाम्पल वो देता हूं ताकि तुम लोगों को शायद चीजें याद रहें, लेकिन कॉमन सेंस चीजें। सुन जरा, सोचो आज के दिन तुम्हारे घर में कोई आया, ठीक है, first day, first day, this one is for that, first day तुम्हारे घर में कोई आया, ठीक है, कितने लोग आए? दस लोग आए। तुमको उनको समोसा खिलाने का था, ठीक है, समोसा खिलाने का था। तुम लोग मार्केट गया, समोसा लेकर आया, एक समोसा पंद्रह रुपए का पड़ा, ठीक है। तो आज तुम्हारा अपने मेहमानों को खाना खिलाने का खर्चा डेढ़ सौ रुपया रहा, ठीक है। These are ten units at the rate of fifteen per unit. तुम लोग मार्केट गए, दस समोसे खरीद के ले आए, ठीक है। दस लोग आए थे, हर बंदा एक ही समोसा खाएगा, किसने दो मारा तो मारेगा उसको, ठीक है। दस लोग आए थे तो हर बंदे के लिए एक एक समोसा, ठीक है। अभी सेकेंड डे, सब लोग मेरे को जरा बोलना, तुम्हारे घर पे ट्रेंड है, जो भी आएगा तुम लोग स्टैंडर्ड उस बंदे को समोसा ही खिलाते हैं। अगर वो पहले आ चुका है तो भी उसको समोसा ही खिलाओगे, एक ही खिलाओगे वो भी, ठीक है। सेकेंड डे तुम्हारे घर पे बारह लोग आए, ठीक है। अब मेरे को जरा बोलो, तुम्हारा नेक्स्ट डे खर्चा, समोसे का रेट वगैरह कुछ नहीं बढ़ा, समोसा उतने का ही रहेगा, ठीक है। तो next day next day next day तुम्हारा खर्चा जो है कितने रुपीस का होगा? विल यू कॉपी 150 और will you copy 15? Will copy 15 no यार सर, हर एक समोसा जो है वो पंद्रह रुपए का ही पड़ेगा ना अपने को, सो देयरफॉर इंटू 15, तो ये वाला फिगर कितने का आ जाएगा? 180, ठीक है। अभी third day and the last day for us, ठीक है, बराबर से सुनना। नेक्स्ट डे तुम्हारे घर पे 14 पीपल आए, तुम लोग समोसा लेने के लिए गए, समोसे वाले ने बोला मैंने ना रेट जो है 10% से बढ़ा दिया है। अभी सब लोग अक्कल यूज करना, उसने रेट 10% से बढ़ा दिया, समोसे का जो रेट है उसने 10% से बढ़ा दिया, ठीक है। तुम लोग 180 प्लस 10% करेगा कि 15 प्लस 10% करेगा? Answer me this question and you will come to know the answer also. Sir 15 को ही 10% से बढ़ाएगा ना, जो समोसा 15 का मिलता था अभी वो यहां पे 16.5 का मिलेगा। So this will be the new cost. Okay, बस जैसे मेरा ये वाला एग्जाम्पल एग्जैक्टली सेम मेरा डायरेक्ट मटेरियल, डायरेक्ट मटेरियल वो होता है जो हर यूनिट के लिए लगता है, तो material is always per unit cost. अपना पहला lecture, material is always per unit cost. So therefore अगर मेरे को ये वाला लाइन नहीं दिया रहता ना, ये वाला लाइन जो मैंने बहुत बार अभी अंडरलाइन कर दिया है, एक बार वो रब कर रहा हूं, तुम लोग ना चीटिंग मत करो, ये केस स्टडी शॉर्ट्स मत देखो अभी, ये जो नीचे जो वो शॉर्ट्स हैं वो वाला चीज मत देखना। सुनो, rates for material and labour will be increasing by 10%। अगर ये वाला लाइन नहीं होता, ठीक है, तो तुम लोग मटेरियल का डेटा ऊपर से कॉपी करता। अब मेरे को बोलो क्या कॉपी करता?
क्या कॉपी करता? पर यूनिट। बेटा पर यूनिट ही कॉपी किया ना, पर यूनिट ही कॉपी किया ना। और जब मैंने तुम लोगों को बोला rate for samosa increase by 10%, तुम लोगों ने इसको 10% से बढ़ाया ना यार, तो याद रखना material is a per unit cost, her unit के लिए लगता है, तो जो भी आप लोगों का कॉस्ट है वो 10% वो बढ़ेगा, लेकिन आपका कॉस्ट पर यूनिट कॉस्ट है बेटा, अगर पर यूनिट कॉस्ट है तो आप पर यूनिट बढ़ाओ। तो पिछले साल कितना था बेटा? 9, इस साल कितने से बढ़ रहा है? 10% से, तो कितना हो जाएगा? 9.90। ठीक है, अभी अपना कैलसी लो, 9.90 into 15,000, this particular figure will be 1,48,500। ये हो गया तुम्हारी मटेरियल की कहानी। ठीक है, अभी मेरे को लेबर के अंदर एक गलती भी नहीं चाहिए, मेरे को लेबर के अंदर अभी बराबर से सब लोग बोलना नो एरर्स एट ऑल। सम के अंदर rates for material and labour have increased by 10%, rates for material and labour have increased by 10%। Okay, तो मैं तुम लोगों को क्या बोलता हूं, सिंपल चीज है, rates for material and labour have increased by 10%, no, तो चलो ठीक है, 10% मेरे को जरा बोलो, direct wages have increased by 10%, 10% किसके अंदर बढ़ाओगे? 60,000 के 6, ऑब्वियसली सर 6, क्यों? क्योंकि this is direct labour, direct labour her unit के लिए लगता है, तो हर यूनिट का जो कॉस्ट है वो कितने परसेंट से बढ़ गया? 10%। तो पहले यहां पे 6 था, अभी यहां पर कितना हो जाएगा? 6.60। ठीक है, चलिए अपना कैलसी लीजिए, 6.60 इंटू 15,000 कलर टीवी ट्यूब्स, तो 99,000। ठीक है, टोटल अप कर रहा हूं 247,500, दिस विल बिकम 16.50। ठीक है, तुम लोग का इतना काम हो गया, अभी बच गया सिर्फ दो चीज, ये दो चीज तुम्हारा खत्म हो जाएगा, तुम्हारा काम खत्म हो गया। ठीक है, अब मैं ये वाला जो मेरा एग्जाम्पल था, जो वन डे वो समोसे वाला, वो वाला चीज अभी मैं निकाल रहा हूं इधर से। ठीक है, क्योंकि अब मेरे को यहां पर तुम लोगों को कुछ पढ़वाना है। याद रखना, if people get any answer wrong, it is due to two things. Either तुमको कैलकुलेटर यूज करने का नहीं आता, ठीक है, those we call as silly error. Second, तुमको क्वेश्चन पढ़ के समझने को नहीं आता। हर एक चीज क्वेश्चन के अंदर ही होएगा। डायरेक्ट मटेरियल और डायरेक्ट लेबर के बारे में अगर उन लोगों ने मेरे को rates have increase by 10% नहीं दिया रहता ना, तो मैं इधर 9 कॉपी कर लेता, मैं इधर 6 कॉपी कर लेता और 15,000 से मल्टीप्लाई कर देता। ठीक है, तो मेरे न्यू आंसर आ जाते हैं। लेकिन ओवरहेड्स के बारे में ना वो लोग मेरे को बताएंगे ही बताएंगे, वो लोग मेरे को बताएंगे ही बताएंगे। उससे पहले एक और छोटा सा चीज जो मेरे को एक मिनट पहले बोलना चाहिए था, लेकिन आप बोल रहा हूं, सुनो।
अगर आप सोचोगे ना, direct material, direct labour, direct material and direct labour, यहां पर तुम्हारा जो कॉस्ट था 90,000 था, तुम्हारा यहां पर जो कॉस्ट आया 148,500 आया। मैं तुमको कोई और वे से भी बोल सकता हूं, देखो जरा 90,000 लो अपने कैलसी के ऊपर, 90,000 लो। अच्छा, 90,000 वाज द कॉस्ट फॉर कितना यूनिट्स, 10,000, लेकिन अभी क्वांटिटी बढ़ गई फ्रॉम 10 टू 15,000, तो 50% अगर क्वांटिटी ज्यादा बनाओगे तो मटेरियल कॉस्ट का खर्चा भी 50% तो ज्यादा ही होएगा। तो कैलसी लो 90,000 प्लस 50% मारना, कितना आता है 1,35,000। ये 1,35,000 तेरा कॉस्ट तब होता <coughs> अगर रेट ऑफ मटेरियल नहीं बढ़ा होता, लेकिन अभी रेट ऑफ मटेरियल भी बढ़ गया, कितने परसेंट से, 10% से, तो 1,35,000 प्लस 10% मार 148,500 आ जाएगा। तो 148,500 वैसे <clears throat> भी आ सकता है। ठीक है, चलो ये वाला काम हो गया। अभी तुम्हारे लिए कुछ पढ़ना है, अंग्रेजी है, समझने का ट्राई करना। ओवरहेड्स के बारे में ना वो लोग तुम लोगों को बताएगा ही बताएगा। मेरे को कभी ऐसा कुछ नहीं पूछा सर नहीं बताया तो बेटा उन लोगों को तुम लोगों से सम सॉल्व करवाना है तो वो लोग तुम लोगों को बताएगा ही बताएगा। तो पढ़ो, बताया है ना। Factory overheads will be recovered as a percentage of direct wages. ठीक है, बस यही एक लाइन पहले पढ़ लेना। Factory overheads will be recovered as a percentage of direct wages. अभी तुम्हारा एक छोटा सा काम है, ये वाला लाइन तुम लोग मिनिमम 5 बार तो पढ़ो। Factory overheads will be recovered as a percentage of direct wages, और ये वाला फिगर तुम लोग कंप्यूट करके दो मेरे को। तुम लोग इन ऑल 2 मिनट तक पढ़ना, अपना कैलसी लेना और उसके बाद ही आंसर देना। ठीक है, उसके बाद ही आंसर देना। तुम्हारी वॉच जो है मैं इधर स्टार्ट कर रहा हूं 2 मिनट्स की, स्टार्ट। पढ़ते रहो, कैलसी लो, फटाफट कंप्यूट करने का ट्राई करना सब लोग।
चलो टाइम इज ओवर। आंसर चलिए देख लेते हैं। लिखिए वर्किंग नोट 1, फैक्ट्री ओवरहेड्स। उन लोगों ने क्या बोला, factory overheads will be recovered as a percentage of direct wages. वो लोग क्या बोलते हैं, फैक्ट्री ओवरहेड्स का ना कुछ ना कुछ रिश्ता है, and factory overheads is some percentage. वो जो रिश्ता है किस चीज के साथ है, एक परसेंटेज का रिलेशनशिप है। किस चीज के साथ, डायरेक्ट वेजेस के साथ। किस चीज के साथ, डायरेक्ट वेजेस के साथ। बस वही वाला काम कर रहा हूं। So factory overheads will be recovered as a percentage of direct wages, ठीक है। तो एक सेकेंड, वो लोग क्या बोलते हैं कि ना ब्लू कलर के ना तुम लोग को बता रहा हूं, factory overheads is percentage of direct wages. Factory overheads का डायरेक्ट वेजेस के साथ कुछ रिश्ता है। लेकिन जरा सोचो, मेरे पास ये वाली फिगर नहीं है तो मैं इसका और इसका परसेंटेज का रिलेशनशिप तो निकाल नहीं सकता। ओके, तो फिर क्या करें, तो पिछली वाली cost sheet के अंदर जाता हूं, factory overheads is recovered as a percentage of direct wages. Factory overheads का डायरेक्ट वेजेस के साथ कुछ एक ताल्लुक है, ठीक है, और ये वाला जो ताल्लुक है वो मैं तुम लोग को निकाल के दे रहा हूं। तो एक मिनट, तुम्हारा फैक्ट्री ओवरहेड्स कितना था, 45,000, जरा कैलसी लो।
45,000 divided by 60,000, factory overheads is recovered as a percentage of direct wages, ठीक है। तो 45,000 divided by 60,000 into 100, तो ये वाला चीज कितना आ जाता है 75%, ठीक है। Factory overheads is recovered as a percentage of direct wages, 45,000 upon 60,000 into 100, तो ये चीज कितना आ जाएगा 75%, ठीक है। अभी पहले ना ये वाला चीज तुम लोग कंप्यूट कर लो नीचे, फिर आगे बात करता हूं, अभी तक आंसर नहीं आया। यहां पे लिखना percentage of factory overheads to direct wages is equal to 45,000 divided by 60,000 into 100, तो ये कितना है बेटा 75%, ठीक। अभी वो लोग क्या बोलते हैं, ये वाला रिश्ता हमेशा 75% ही होना चाहिए। तो मैं क्या बोलता हूं, ये जो तुम लोगों ने डेटा लिया, पहले मेरे को जरा बोलो कौन से ईयर का था, 2021, 2022 के अंदर भी यही होना चाहिए, लेकिन 2022 के अंदर बेटा क्या बढ़ गया है, डायरेक्ट वेजेस कितना हो चुका है 99, फैक्ट्री ओवरहेड्स उसका 75% ही होना चाहिए। तो यहां पे you all write down factory overheads in 2022 75% of 99,000, कैलसी लो जरा, 99,000 into 75%, 74,250, ठीक है। अच्छा एक चीज I am telling to everybody, whatever content आप लोग को हम लोग जो भी करवाते हैं उसके ऊपर कुछ नहीं आने वाला है, ठीक है। This is head and tail of everything. आप लोग अपना मॉड्यूल देखोगे उसके ना cost sheet के चैप्टर के ना उन लोगों ने जस्टिस नहीं किया हुआ, उन लोगों ने उसका कुछ पार्ट कोई और चैप्टर के अंदर डाला हुआ है, कुछ और पार्ट कोई और चैप्टर के अंदर, तो ना बराबर से सम सॉल्व नहीं हो पाते। So every sum of cost sheet, चाहे वो तुम्हारे मॉड्यूल के अंदर किधर भी है, all of them are combined by us for this particular chapter. तो तुम्हारा मॉड्यूल के अंदर जो क्वेश्चंस हैं बहुत ईजी हैं, जो थोड़े से टफ क्वेश्चंस हैं वो कोई और चैप्टर्स के अंदर हैं। I have combined all those particular things क्योंकि I just want one simple thing. अगर तुम्हारा cost sheet वाला chapter is very clear in your mind, तुम्हारा पूरा का पूरा costing subject will be the easiest out of all the 8 subjects that you all have, and I can bet anything on that, ठीक है। ये हो गया तुम्हारा 74,250, ठीक है। This is nothing but in this case your फैक्ट्री ओवरहेड 74,250, ठीक है। चलिए ये आ गया 74,250। ब्रैकेट के अंदर वर्किंग नोट का नंबर दिया करो हमेशा, वर्किंग नोट नंबर 1, ठीक है। कैलसी लो जरा, 74,250 डिवाइडेड बाय 15,000, ये आ जाता है 4.95। अच्छा, तो बोलते सर आपने ये वाला चीज टोटल के साथ किया, पर यूनिट के साथ करते तो, तो भी बेटा कोई फर्क नहीं पड़ता, तुम्हारा आंसर सेम ही आता। अगर चाहो तो एक बार देख लो, 4.5 डिवाइडेड बाय 6 इंटू 100, 75% ही आएगा। उसके बाद तुम लोग 6.60 लो, 6.6 इंटू 75% देख लो 4.95 ही आएगा, ठीक है। तो चलो तुम लोगों को दो मेथड तो बता दिए, टोटल के साथ पर यूनिट के साथ, आंसर वही आएगा। अभी और मेथड्स बताता हूं, कितने भी method if you will think no, okay, अगर तुम्हारे पास वो पेशेंस होएगा और अगर मेरे पास लाइक यू नो एक्सप्लेनेशन करने का वो पेशेंस होगा, I can explain you so many methods of doing everything. एक और चीज, कभी कभी शायद मैं सारे मेथड्स ना एक्सप्लेन करूं for X Y Z reason, okay, 99% तो मैं करता हूं, ठीक है। अगर कभी भूल जाऊं तो if you want to be asking me कि सर मेरा मेथड करेक्ट है कि नहीं, दो ऑप्शन, या टेलीग्राम के ऊपर हमको डाउट पूछ लो। दूसरा, अगर तुम्हारा answer final numeric answer same आया, फॉरगेट द प्रेजेंटेशन, तुम्हारा आंसर करेक्ट ही होगा, 99.99% तुम्हारा आंसर करेक्ट ही होगा, ओके। तुम्हारा वे ऑफ डूइंग अलग हो सकता है, लेकिन अगर फाइनल आंसर सेम होता है it is all okay. Presentation in costing is not standardised. तुम लोग जैसे भी आंसर लेके आओ, if it is correct it is all perfect only. मैं सेकंड मेथड तुमको बता रहा हूं, देखो factory overheads is recovered as a percentage of direct wages. वो लोग क्या बोलते हैं, factory overheads is recovered as a percentage of direct wages, मतलब फैक्ट्री ओवरहेड्स का डायरेक्ट वेजेस के साथ कुछ रिश्ता है, that is why it is recovered as a percentage of direct wages. तो तुम्हारा सेकंड वे, ठीक है, तुम्हारा सेकंड वे मैं अभी कर रहा हूं, देखो फैक्ट्री ओवरहेड्स का जो रिश्ता है किस चीज के साथ है, डायरेक्ट वेजेस का। So direct wages and factory overheads are related to each other. उसका मतलब क्या है, 2021 के अंदर जब भी ये 45,000 था तभी ये कितना था, 60,000। अभी factory overheads is recovered as a percentage of wages, मतलब जैसे जैसे डायरेक्ट वेजेस का खर्चा होता है वैसे वैसे फैक्ट्री ओवरहेड्स का भी होता है। जब इसका खर्चा 45 था, इसका खर्चा तो 60 था। 2022 के अंदर ये वाला खर्चा बढ़ के कितना हो गया, 99,000। तो देख लो ये वाला अमाउंट कितना आ जाएगा, क्रॉस मल्टीप्लाई कर लो, देख लो एक बार।
74,250। Perfect. Second way, last way बताऊं, चलो ठीक है। Factory overheads is recovered as a percentage of direct wages. Factory overheads is recovered as a percentage of क्या लिखा है बेटा? Direct wages. तो मैं क्या बोलता हूं, मतलब जो डायरेक्ट वेजेस के साथ होएगा वही फैक्ट्री ओवरहेड्स के साथ होएगा। तो बोलते हैं सर डायरेक्ट वेजेस के साथ क्या हुआ? Direct wages per unit increased by कितना परसेंट? 10%। तो जो उसके साथ होएगा वो इसके साथ भी होएगा। तो even factory overheads per unit will be increasing by 10%। अभी तुम लोग ऊपर cost sheet देखो तुम्हारा, पिछले साल फैक्ट्री ओवरहेड्स पर यूनिट कितने का था? 4.50। देखो जरा जो पर यूनिट वाला फिगर था वो कितने का था? 4.5। तो यहां पे अब जरा लिखेंगे factory overheads per unit in 2022, जो वेजेस के साथ होगा वही फैक्ट्री ओवरहेड्स के साथ होगा, because factory overheads is dependent upon wages. तो ये 4.5 था ना पहले, अभी कितने परसेंट से बढ़ जाएगा? 10%। अपना कैलसी लो, ये कितना आ जाता है? 4.95। बस जॉब इज डन। तो तुम्हारा पर यूनिट वाला जो फिगर है 4.95 है, उसको एक बार यहां पे लिख लेंगे, 15,000 से मल्टीप्लाई करोगे तो थर्ड टाइम वही वाली फिगर आ जाएगी। ठीक है, I guess मैंने तीन वे से बता दिया है, that is इनफ। ठीक है, अभी कैलसी लीजिए जरा, 21.45 इंटू 15,000, ये आ जाएगा 321,750। ठीक है, काम हो गया। चलिए आगे, उसके बाद एडमिनिस्ट्रेशन एंड एसएनडी। याद रखना मटेरियल और लेबर के बारे में अगर उन लोगों ने वो rates have increase by 10% नहीं दिया रहता, लास्ट टाइम बोल रहा हूं, तुम लोग क्या कॉपी करता 9, तुम लोग क्या कॉपी करता 6, ठीक है, और फिर 15,000 से मल्टीप्लाई कर देता। यहां पे दिया हुआ था कि 10% से बढ़ गया तो पर यूनिट फिगर्स 10% से बढ़ा दिया, लेकिन गारंटीड है वो लोग तुमको इसके और इसके बारे में कुछ बताएगा ही बताएगा। अपने को कैसे सपना आने वाला है कि ये वाले खर्चे क्या होंगे। तो अभी एडमिनिस्ट्रेशन एंड एसएनडी के बारे में देखो, कुछ ना कुछ तो होएगा ना यार, कुछ ना कुछ दिया हुआ है। Factory overheads will be recovered as a percentage of direct wages, पढ़ लिया। एंड अब जरा ये पढ़ना, office and selling expenses as a percentage of, बेटा क्या लिखा हुआ है? Works cost. As a percentage of क्या लिखा हुआ है? Works cost. Office and selling expenses will be recovered as a percentage of, सब लोग बोलो वर्क्स Cost. एक सेकंड, एक सेकंड, वर्क्स Cost क्या होता है sir? Works cost is an alternate name for factory overheads. पागल है क्या? Works cost is an alternate name for factory cost. ठीक है, तो एक सेकेंड, अभी दो चीजों को मैं कनेक्ट कर रहा हूं। जैसे factory overheads was some percentage of wages, Office and selling expenses is a percentage of what? Works cost, ठीक है। तो अभी आप लोग क्या कर सकते हो, मैंने तुम लोगों को तीन मेथड्स बेटा वो करवा दिए, ठीक है। तीन में से कोई भी एक मेथड कर लेना। एग्जाम में ना शो ऑफ के लिए नहीं जाते हो, पेपर कंप्लीट करने के लिए जाते हो, ठीक है। तो शो ऑफ नहीं करेंगे, कोई भी एक easiest method we will pick up for administration and S and D overheads. मैं तीनों के अंदर से, अभी मेरी मर्जी यार, मैं तीनों के अंदर से ना सेकंड वाला मेथड कर रहा हूं, ठीक है। तुम लोग को अभी एडमिनिस्ट्रेशन स्लैश एस एन डी चाहिए, but it is related to which cost बच्चा? Works cost. It is related to works cost, ठीक है। 2021, 2022, 2021 जरा देखो एक बार। 2021 की cost sheet थी ना तुम्हारे पास, वर्क्स कॉस्ट ना, works cost is an alternate name for factory cost. तो फैक्ट्री कॉस्ट 1,95,000 था, फैक्ट्री कॉस्ट 1,95,000 था। तो जब ये 1,95,000 था, एडमिनिस्ट्रेशन और एस एन डी पिछले साल का बेटा कितना था? 39,000। और 2022 के अंदर, 2022 के अंदर वर्क्स कॉस्ट जो है, अभी अभी लिखा था यार, कितने का हो गया? 321,750, 321,750। तो क्रॉस मल्टीप्लाई कर लो, into 39,000 divided by 1,95,000, 64,350। चलिए 64,350 डिवाइडेड बाय 15,000 जरा करो, ये आ जाता है 4.29, ठीक है। आई गेस अभी तुम्हारा सम जो है खत्म होने पर आ गया है। एट 21.4528, 25.74 इंटू 15,000 कर लेना, कॉस्ट ऑफ सेल्स मिल जाएगा 3,86,100 माइनस 4,65,000, 78,900, this Will be 7.89, 31.00. This is your balancing figure. ठीक, तुम्हारा क्वेश्चन जो है वो हो गया। तो इस क्वेश्चन का जो शॉर्टर वर्जन है वो हम लोग एक बार शॉर्ट क्लासेस के तौर पे देख लेते हैं, ठीक है, वो जो मैंने यहाँ पर नीचे लिखा हुआ है। ओके, पढ़िए जरा please. DM and DL will remain same per unit by default. याद रखना डायरेक्ट मटेरियल और direct labour per unit same रहेगा बाय डिफॉल्ट। बाय डिफॉल्ट मतलब अगर कुछ नहीं दिया रहता तो हम लोग मटेरियल का 9 कॉपी करते, लेबर का 6 कॉपी करते, ठीक है। तो DM and DL will remain same per unit. Per unit word को अंडरलाइन करना, मैंने भी मेरे ख्याल से वही वाला चीज बोला था। And for overheads something will be given for sure, please follow the instructions, ठीक है। So please follow the instructions, ठीक। अच्छा, ये वाला चीज जो है तुम्हारा हो गया। मेरे को इसके बाद तुमको कुछ और भी, अ, बताना है, वो अभी अभी, ठीक है। लेकिन उससे पहले क्वेश्चन नंबर 8 जो है ना बेटा तुम्हारा, that is suppose to be done for homework, that is almost on the same lines as a current question, ठीक है। वो वाला क्वेश्चन सॉल्व करने के लिए आपको कितना टाइम चाहिए, वो यहाँ पे ये भारत वॉच के तौर पे वो होगा 24 मिनट्स एंड 58 सेकेंड्स, उससे ज्यादा टाइम नहीं लेना चाहिए तुमको, ठीक है। All answers everything is there. अगर आंसर ना मिले तो हमारी वेबसाइट के ऊपर आप लोगों को उसका कंप्लीट सॉल्विंग जो है वो मिल जाएगा, ठीक है। लेकिन मेरे हिसाब से सब लोग को आंसर्स मिल जाने चाहिए। अच्छा, आ, before I wind it off, मैंने यहाँ पे केस स्टडी शॉर्ट्स वगैरह भी कर ही दी है, but before I wind off, ठीक है, ध्यान से सुनना जरा, बराबर से सुनो। यहां पे ना कुछ ऐसा ऐसे क्वेश्चंस का बात कर रहा हूं। एक एक्सपेंस नंबर 1 है और एक एक्सपेंस नंबर 2 है, ठीक है। अभी एक्सपेंस नंबर 1 इसे मटेरियल, याद रखना हम लोगों ने स्टार्ट भी ऐसे किया था, material is a variable cost, ठीक है, material is a variable cost. Variable cost हमेशा पर यूनिट कॉस्ट होता है। अगर सपोज लास्ट ईयर तेरा मटेरियल का खर्चा 9 रुपीस का था और अगर अपने को बोला गया इस साल material cost will be increasing by 10%, इस साल material cost will be increasing by 10%, तो याद रखना per unit will be increasing by 10%, so therefore add 10% over here, ये वाला चीज 9.90 आ जाएगा, ठीक है, ये वाला चीज 9.90 आ जाएगा। लेकिन अभी एक और एक्सपेंस जरा देखो, फैक्ट्री का रेंट। अभी अपने दिमाग से जरा सोच के एक बार बोलना, मटेरियल तो हर यूनिट के लिए लगता है, लेकिन फैक्ट्री रेंट जब भी एक यूनिट बनाओगे क्या रेंट पे करते हो? नहीं सर, रेंट तो हम लोग लमसम पे करते हैं सर।
अभी that could be one thing. एक और एग्जांपल देता हूं। अभी तुम लोग CA Inter के अंदर हो, डायरेक्ट एंट्री के स्टूडेंट हो, तो इंटर्नशिप जो आर्टिकलशिप है वो कर रहे हो, तुम लोग को स्टाइपेंड मिलता है। स्टाइपेंड तुम्हारे लिए इनकम है, तुम्हारे सीए के लिए तो एक्सपेंस है। जब भी जो लोग इंटर के अंदर हैं फ्रॉम फाउंडेशन, कभी ना कभी इंटर क्रॉस करोगे, फिर आर्टिकलशिप स्टार्ट करोगे, तुम लोग को शायद मालूम होगा तुम लोग को स्टाइपेंड मिलने वाला है। अभी stipend is pocket money actually, तुम्हारे लिए इनकम है, दूसरे बंदे के लिए तो एक्सपेंस है। तुम लोग जितना भी काम करो ना, स्टाइपेंड तुम्हारा फिक्स्ड ही रहेगा। So for your chartered accountant, for your boss, okay, for your principal, stipend is something like your fixed cost. Stipend is something like his fixed cost, sorry, okay, stipend is something like his fixed cost, ठीक है। तो ये जो रेंट हो गया, फैक्ट्री रेंट, ये जो स्टाइपेंड हो गया, जो सैलरीज वगैरह होती हैं, ओके, एक ऑफिस के एक सेक्रेटरी थी, उसकी सैलरी बेटा वो फिक्स्ड है ना। ये जो फिक्स्ड कॉस्ट होते हैं ना, these are lump sum cost बेटा। ये वाले कॉस्ट पर यूनिट नहीं होते, ये वाले कॉस्ट लमसम कॉस्ट होते हैं। सपोज तुम्हारी फैक्ट्री का जो रेंट था ना वो पचास हजार रुपया था, पांच पर यूनिट तो नहीं हो सकता, रेंट ऐसे तो नहीं होता, it is a lump sum figure, okay. और तुम लोगों को बोला गया कि ना rent next year will increase by twenty percent, तो याद रखना, तो फिर आपको पर यूनिट को ट्वेंटी परसेंट से नहीं बढ़ाने का है, क्योंकि रेंट पर यूनिट होता ही नहीं, rent is a lump sum cost. So therefore next year का जो रेंटल कॉस्ट है ना वो सिक्सटी थाउजेंड रुपीज होगा। शायद तुम लोगों को फर्क पता चला होगा, वेरिएबल कॉस्ट को हम लोग पर यूनिट बढ़ाते हैं और फिक्स्ड कॉस्ट को हम लोग लमसम के अंदर बढ़ाते हैं, ठीक है। पर यूनिट कॉस्ट को, सॉरी, वेरिएबल कॉस्ट को हम लोग पर यूनिट बढ़ाते हैं, फिक्स्ड कॉस्ट को हम लोग लमसम बढ़ाते हैं, क्योंकि पर यूनिट कॉस्ट, क्योंकि variable cost is per unit cost, तो पर यूनिट ही बढ़ाऊंगा ना, लेकिन fixed cost is a lump sum cost, तो लमसम के अंदर ही बढ़ाऊंगा ना यार, ओके, दैट्स इट। ये वाले ग्राउंड रूल्स जो हैं वो याद रखना, ठीक है। There is a difference between variable and fixed. Variable her unit के लिए लगता है, लेकिन फिक्स्ड कॉस्ट हर यूनिट के लिए नहीं लगता बेटा, वो तो लमसम फिगर लग जाता है, ठीक है। चलो आज का अपना ये वाला क्वेश्चन सॉल्व हो गया, तुमको मैंने एक होमवर्क वगैरह भी दे दिया और ये वाला जो एक कंसेप्ट है ये बता दिया, शायद तुम लोगों को ये वाला कंसेप्ट किधर ना किधर। Hi guys, welcome to the tip of the day. Her chapter के एंड में और हर चैप्टर के हर लेक्चर के एंड में there will be tips provided. 15 chapters, I have got 15 tips for you all. और हर लेक्चर के एंड में of the same chapter same tip will be there, ताकि तुम्हारे दिमाग के अंदर भी रहे। Today we are going to be having the first tip and something for me that is most important, marks and your time that you devote to your studies are not proportional to each other. कई लोग 16 घंटे पढ़कर भी पास नहीं होंगे, कई लोग 8 आवर्स पढ़ के भी रैंक लेकर आ जाएंगे। It is not dependent upon how God gifted intelligence is. It is all about what your concentration level is whenever you are trying to be studying. जो भी पढ़ाई करो, अच्छे तरीके से कॉन्सेंट्रेट करके करो। It goes a very long way in life in trying to improve yourself. 8 hours, cut yourself out from many things. अगर आप 8 hours का टारगेट रखे हुए हो तो 8 hours बाकी चीजों की तरफ मत सोचो। तुम्हारा फ्रेंड्स कितना पढ़ाई कर रहा है, नेटफ्लिक्स के ऊपर क्या मूवी आ रही है, keep all those things aside. It is 8 hours that you are going to be giving to your studies per day. If you are going to be giving for 8 hours, more the better. लेकिन more के चक्कर के अंदर अपना क्वालिटी ऑफ कंसंट्रेशन खराब नहीं करो। Study in a wiser way. जितना पढ़ाई करते हो उतना अच्छे तरीके से पढ़ाई करो। Honestly for me 8 to 10 hours is more than enough for you all to be getting a rank also. It's only that how you are spending those 8 to 10 hours without talking to your friends for anything except the doubts. You are not keeping your phone with you and trying to have the distractions. तो 8 hours to 10 hours continuously या फिर in breaks, whatever your mind allows. लेकिन अच्छे तरीके से उतना पढ़ाई कर लो, that should be sufficient enough. This is my first tip of the day. This tip usually is there for those students जो लोग हमेशा एक क्वेश्चन पूछते हैं, सर पास होने के लिए कितने घंटे पढ़ाई करना चाहिए? This is the answer to all those students. Thank you guys. I will see you all with the tips of the day now in chapter number 2. Bye.
You can also enrol for our other subjects of CA Foundation, CA Inter, CA Final by visiting either www.ajnext.com or www.ajnextonline.com. For any help, call 808-032-4444.